दुबई की अरबों डॉलर की एक ऐसी योजना जो ज्यादातर खाली और सुनसान पड़ी है। यह परियोजना दो सौ साठ छोटे छोटे द्वीपों का एक जाल है, जिन्हें दुनिया के सभी महाद्वीपों के आकार में विकसित किया गया है। इस प्रोजेक्ट पर काम शुरू हुए बीस साल से ज्यादा बीत चुके हैं। सवाल यह है कि the world islands के साथ आखिर हुआ क्या है।
सारे केस झूठे लगा लगा रहे।
The world नाम की इस परियोजना की परिकल्पना दो सौ साठ आर्टिफिशियल द्वीपों के तौर पर की गई थी। इन्हें इस तरह बनाया जाना था जिस तरह धरती पर सारे महाद्वीप आबाद हैं। ये प्रोजेक्ट दुबई के समुद्र तट से लगभग चार किलोमीटर दूर बनाया जा रहा था। हर द्वीप का नाम उस देश, इलाके या शहर के नाम पर रखा गया जिस महाद्वीप में वो स्थित है। इस परियोजना के तहत प्राइवेट कंपनियों को इन द्वीपों पर तमाम सुविधाओं जैसे कि होटल, रेस्टोरेंट, रिजॉर्ट या बंगलो, कोठियों का विकास करना था। उम्मीद ये लगाई गई थी कि इससे दुबई आने वाले सैलानियों की तादाद में बढ़ोतरी होगी। इस परियोजना का ऐलान दो हज़ार तीन में दुबई के शासक शेख मोहम्मद अल मकतूम ने किया था। सरकार से मदद पाने वाली एक कंपनी नखील प्रॉपर्टीज ने the world पर दो हज़ार तीन में ही काम शुरू कर दिया था। इस कंपनी ने पाम जुमेराह के नाम से एक बनावटी द्वीप विकसित भी किया। इन द्वीपों को फारस की खाड़ी के समुद्र तल से बत्तीस दशमलव एक करोड़ घन फुट रेत निकालकर बनाया गया था। पर्यावरणविद कहते हैं कि समुद्र की तलहटी से रेत की खुदाई किए जाने से फारस की खाड़ी में मूंगे की चट्टानों को काफी नुकसान पहुंचा है। नखील प्रॉपर्टीज ने उन्हें फिर से बनाने और मूंगों को दोबारा आबाद करने के लिए समुद्री जीव वैज्ञानिकों की सेवाएं ली थीं। नखील प्रॉपर्टीज ने इन आर्टिफिशियल द्वीपों और आसपास के समुद्री इलाके का निर्माण दो हज़ार आठ में पूरा कर लिया था, लेकिन फिर अमेरिका से शुरू हुए वित्तीय संकट ने दुबई को भी अपने चपेट में लिया और इसका असर दो हज़ार दस तक रहा। इस दौरान दुबई में प्रॉपर्टी की कीमतों में काफी गिरावट आ गई। इसकी वजह से बहुत सी निजी कंपनियों ने या तो इस योजना से अपने हाथ खींच लिए या फिर उन्हें रोक दिया। खुद नखील प्रॉपर्टीज के ऊपर भी अरबों डॉलर का कर्ज चढ़ गया। The world की बनावट पर बड़ा काम करने के लिए नखील प्रॉपर्टीज अब ठेकेदार तलाश रही है। इस परियोजना के तहत सभी दो सौ साठ द्वीपों को महाद्वीपों के तौर पर एक दूसरे से जोड़ा जाएगा। मूल रूप से तो the world के हर द्वीप के लिए पानी और बिजली की अपनी अलग सुविधा होनी थी, लेकिन यह बहुत महंगा और अव्यवहारिक विकल्प था। जब इन बनावटी द्वीपों को महाद्वीपों के तौर पर एक दूसरे से जोड़ दिया जाएगा तो उसके बाद ये द्वीप बिजली, पानी जैसी सुविधाएं एक दूसरे से साझा करेंगे। बाकी आपका इस खबर पर क्या विचार है, हमें कमेंट में बताएं और देश दुनिया की ऐसी ही खबरों के लिए वार्ता चौबीस न्यूज चैनल को सब्सक्राइब करें।
आप देख रहे हैं वार्ता चौबीस।